गीता और गीता ग्यान, हमें मानव जीवन के लिए आध्यात्मिक बनने में क्यों मदद करते हैं? गीता का केंदरिय संदेश यह है कि व्यक्ति को अपने कर्मों के फल की चिंता की विना, अपने करतव्यों का पालन करना चाहिए और इसके बजाए सभी कारियों को परमात्मा को अर्पित करना चाहिए ये वैराग्य व्यक्ति को जन्म और मृत्यु के चक्र से मुक्त कर देता है और परम्मुक्तिक और ले जाता है भगवत गीता आध्यात्मिक्ता के बारे में क्या कहती है? वह अर्जुन को सकारात्मक मानसिक्ता विकसित करने, वर्तमान क्षण पर ध्यान के इंद्रित करने और नकारात्मक विचारों और भावनाओं को त्यागने की सलाह देते हैं। भगवान कृष्ण यह भी सिखाते है कि आध्यात्मिक्ता मानव जीवन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है। वह अर्जुन को आंतरिक शांती की भावना पैदा कर कृष्ण की आध्यात्मिक्ता क्या है? कृष्ण को सत्चित आनंद विग्रह के रूप में जाना जाता है। उनका आध्यात्मिक रूप अनंतका ग्यान और आनंद का अवतार है जब भी वह भौतिक जगत में प्रकट होता है तो वह अपने आध्यात्मिक शरीर में प्रकट होतने और परमात्मा के साथ गहरा संबंध तलाशने के लिए प्रोथसाहित करते हैं इसका मतलब यह है कि कृष्ण का शरीर अस्थाई या पदार्थ से बना नहीं है यह हमेशा मौजूद रहता है और समय के साथ इसका क्षरण नहीं होता है